हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू मैं चैनल करियर इंप्लोई फिर से आ चुका हूं न्यू केंपस प्लेस्मेंट की इन्फोमेशन लेकर केंपस प्लेस्मेंट किया जा रहा है होंडा पावर प्रोडक्स की तरफ से बहुत ही अच्छी आपकी सेल्दी रखी गई है जो सेल्दी के बारे में जानकारी देने वाला हूं इलिजबेल्ट क्राइटेरिय के बारे में जानकारी देने वाला हूं जितने भी कंडिडेट इंट्रेस्टेन हैं वीडियो को पूरा देखेंगे बहुत ही अच्छी कंपनी है और सेल्दी भी आपकी बहुत आच्छी रहने वाली है तो एटू जड़ जनकारी देने वाला हूं इससे आगे देख लेते हैं क्या इन्फोमेशन दिया गया है तो यहां पर आपको लिखा हुआ दिखर होगा होंडा सील पावर प्रोडक्स लिम्टेड केंपस प्लेस्मेंट 2021 तो होंडा सील पावर प्रोडक्स केंपस प्लेस्मेंट 2021 बताया गया है इसका केंपस प्लेस्मेंट किया जा रहा है 2021 में और फ्रेसर कंडियेट को ट्रेनी के तोर पर काम कराया जाएगा ट्रेनी के तोर पर सलेक्ट किया जाएगा और यहां केंपस प्लेस्मेंट अक्टूबर 2021 में किया जा रहा है इसके सब्सक्राइब च्छोटा सा इन फोमेंशन दिया गया है जो कि हर कंपनी देती है इसके बाद में यहां पे बताया गया है कंपनी का वैब सैट तो कंपनी का वैब साइट है www.hondaeindya power.com यह कंपनी का वैब साइट है कंपनी के बारे में अधिक जनकारी के लिए आप इस website पे जा सकते हैं और company के बारे में और अधिक जनकारी ले सकते हैं आपका जो position या डेजिकनेशन की बात करें या post की बात करें तो आपका trainee के तोर पर आप काम करेंगे यदि आप अच्छा काम करते हैं तो हर कंपनी की तरह या कंपनी भी आपको आगे बढ़ाएगी फिलाल आपका सेलेक्षिन ट्रेनी के तोर पर किया जाएगा इसके बाद जोग लोकेशन की बात करने तो जोग लोकेशन आपका यहाँ पे दिया गया है तो होंडा सील पाबर प्रोडेक्ट लिम्टेड कसना ग्रेटर नोईडा डिस्टिक गौतम बुद्धिनगर यूपी यूपी में ग्रेटर नोईडा में यह कंपनी है तो वहीं पर आपको रहकर कसना में जोग गरना रहेगा कसना ग्रेटर नोईडा में पढ़ता है और ग्रेटर नोईडा गौतम बुद्धिनगर में पढ़ता है जो कि एक जिला है यूपी का वहीं पर रहकर आपको नोकरी करनी रहेगी आगे देख लेते हैं आगे क्या इन्फोमेशन दिया गया है सेल्दी के बारे में बात करने तो सेल्दी यहाँ पर आपका 15,466 रुपे रहने वाला है अटेंडेंस आवार्ड आपको मिलेगा पर मन्त और इसके साथ ही आपका कैंटेन फैसिलिटी फिरी में रहने वाला है तो और भी कई फैसिलिटी जो कंपनियां देती हैं जिनके लिए कि आप रिक्वाइड होते हैं वो सभी फैसिलिटी इस कंपनी में भी आपको मिल जाएंगी 15,466 रुपे आपका सेल्दी पर मन्त रहने वाला है इसके बाद में क्वालिफिकेशन की बात करने तो क्वालिफिकेशन यहाँ पर आपका ITA मांगा गया है ITA पास आउट और बत कंडिडेट हैं वो सभी कंडिडेट इसमें जा सकते हैं और 21 से आप अगर 2016 के अक्टूबर के बाद में आपका रिजल्ट आया है तो 16 वाले भी इसमें जा सकते हैं एज लिमिट की बात करने तो 18 से 26 एर तक इसमें एज लिमिट रखा गया है जो कि यहाँ पर आप देख सक होते हैं एज लिमिट 18 से 26 एर तक रखा गया है जितने भी कंडिडेट का उमर 18 कंपलेट हो चुका है और 26 से कम है वो सभी कंडिडेट इसमें जा सकते हैं वो सभी इसमें एलिजबल हैं केंपस प्लेस्मेंट की बात करें कि कहां पर और कब केंपस लग रहा है तो यह 20 अक् आई टी आई गबर्मेंट आई टी आई चंदोसी डिस्टिक संभल यूपी यूपी में यहां केंपस प्लेस्मेंट किया जा रहा है संभल जिला के चंदोसी में जो गबर्मेंट सरकारी आई टी कॉलेज है यहां पर यह कंपनी 20 अक्टोबर को आ रही है 20 अक्टोबर 2021 को आ हो जाना है यहां पर 10 a.m. टाइम दिया गया है सुबह तो सभी कंडिडेट जितने भी इंट्रेस्टेड हैं तो वो चंदोसी में जाएंगे सरकारी आई टी एई में जो की संभल यूपी में प्रता है जितने भी कंडिडेट यूपी के हैं वो सभी इसमें जा सकते हैं यूप करके पूंच सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल इकन को प्रेस कर दीजिए जिससे हमारी नई आना बाली वीडियो की अपडेट आपको मिल जाएगी आपका कोई भी वीड वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत बंदे मात्रम